मिड वीक नॉमिनेशन खारिज हो चुका है। जी हाँ, बिग बॉस के साइड से बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। सिर्फ एक कंटेस्टेंट को मिड वीक यानी कि कल निकलने के लिए नॉमिनेट कर दिया गया है और वो है Adnan Sheikh. जी हाँ, क्यों किया गया है Adnan Sheikh को नॉमिनेट? क्या कल Adnan Sheikh है वो घर छोड़कर चले जाएंगे? इस वक्त की बड़ी अपडेट गाइस बिग बॉस के साइड से आ रही है और सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं, यार घर में बड़ा हंगामा हो गया है और भैया क्या यार मुश्किल से कृतिका है वो नॉमिनेशन में आई थी। मैं खुश हो रहा था कि भैया चंद्रिका गई, अब कृतिका भी जाएगी, हम वोट नहीं करेंगे इसको भी और ये भी निकल जाएगी, इसकी बारी है। भाई साहब इन्होंने नॉमिनेशन ही सारा खारिज कर दिया। क्यों हुआ है आखिर, चलिए मैं आपको पूरी अपडेट बताता हूं। यहां पर गाइज अगर आपको सारी अपडेट चाहिए ए टू जेड तो आप मुझे Instagram पे आ, कहीं ना कहीं फॉलो कर ले। विनर की अपडेट हो कि भैया कौन विनर बनता हो दिख रहा है, Elimination की हो, नॉमिनेशन की हो, सब कुछ आपको यहाँ पर Instagram पे मिल जाता है। तो ये रहा हमारा Instagram अकाउंट, जल्दी से फॉलो कर ले और इसके साथ लाइव आकर आपसे बातचीत करेंगे, तो आ जाइए जल्दी से। अच्छा, यहाँ पर अब क्या हुआ है, अब गाइज लाइव से जो अपडेट निकल के सामने आ रही है वो बड़ी ही शॉकिंग है। बिग बॉस बोलते हैं शायद ये छोटा मोटा कोई टास्क हो सकता है, सभी चैट करते हुए फोन में दिखाई देते हैं और बिग बॉस बोलते हैं कि चैट की अवधि कुछ इस तरह से बोलते हैं अब समाप्त होती है और इसका जो रिजल्ट निकल के सामने आया है वो ये है कि पूरी मिड वीक जो नॉमिनेशन है वो खारिज की जाती है और उसकी जगह पर सिर्फ एक कंटेस्टेंट यानी कि Adnan Sheikh को नॉमिनेट किया जाता है। यानी Adnan Sheikh है कल घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हो चुके हैं। लेकिन आप वोटिंग लाइन अब जाकर चेक कीजिए, क्या वो सात कंटेस्टेंट को वोटिंग हो रही है या फिर Adnan Sheikh को वोटिंग हो पा रही है। मुझे बताइएगा वोटिंग लाइन ओपन है या फिर नहीं, ओपन है तो किसके लिए ओपन है, ये आपकी ड्यूटी बनती है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो जल्दी से चेक कीजिए। अच्छा, अब क्या हुआ है कि अब Adnan Sheikh को नॉमिनेट कर दिया गया है। अब क्यों किया गया भैया, क्या रीजन है? यहां पर देखो घर वाले सना सुल्तान और साई केतन राव ये दोनों मिलकर बातें कर रहे थे कि शायद यहां पर गलतियां हुई है Adnan से, जिसके चलते बिग बॉस ने उसको सजा दी है। आपको पता है कि आज बिग बॉस ने क्या किया है? आज बिग बॉस ने बीच में उसको चौक में खड़ा किया Adnan को और बोला कि भैया तुम घर जाओ, क्योंकि तुम तुम जो बाहर की चीज़ें हैं वो बता रहे हो अखबार बनकर, तो अखबार हमारे पास ऑलरेडी है, तुम्हें अखबार बनने की ज़रूरत नहीं है, तुम घर जाओ। और ऐसे में कभी तुम बोल रहे हो वर्ल्ड कप कौन जीता, कभी तुम बोल रहे हो कि भैया कौन क्या कर रहा है। आज के एपिसोड में आपने देखा अरमान को Adnan ने बोला कि अरमान तू सही नहीं दिख रहा है, और दूसरी तरफ विशाल को बोला कि तुझे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। विशाल भी बोला कि मैं समझ गया क्या बोलना चाह रहा है। तो यहाँ पर ये चीज़ें जब हुई है तो बिग बॉस भी गुस्से में आए कि भैया सब कुछ बता रहा है, सबके बारे में बता रहा है, तो हमारा गेम क्या रह जाएगा। शायद इस वजह से उसको सजा दी गई है। बाकी क्लियर नहीं हो पा रहा है क्या हुआ है, लेकिन इतना क्लियर है नॉमिनेशन है वो खारिज करके पहले की जो आज सात लोग नॉमिनेट हुए थे वो खारिज होकर सिर्फ एक यानी Adnan Sheikh को नॉमिनेट कर दिया गया है। अब पूरी अपडेट गाइज मैं थोड़ी देर के अंदर लेकर आता हूं कि भैया क्या रीज़न है असली, कोई टास्क वास्क तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर घर वाले भी नहीं समझ पा रहे, तो इसका मतलब साफ है कि Adnan को सजा दी गई है। क्या बोलेंगे आप, लिख डालिए कमेंट बॉक्स में, क्या Adnan Sheikh कल चला जाएगा या फिर कुछ और चीज़ें हो सकती है? मेरे हिसाब से क्या हो सकता है मैं बताऊं तो देखो, एक्सटेंशन हो सकता है बिग बॉस का, इसलिए शायद नॉमिनेशन है मिड वीक का रोका गया है कि सीधा वीकेंड के वार पर कृतिका को निकाल देंगे, क्योंकि कृतिका भी आज हल्ला करती हुई नजर आ रही थी ना, तो ऐसे में बिग बॉस को लगा कि कंटेंट मिलेगा। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर Adnan ने गलतियां की है, उसको इसलिए लाया गया था कि कटारिया के साथ फाइट करनी है। दो दिन से बिग बॉस देख रहे हैं फाइट नहीं हो रही है, तो बिग बॉस बोलेंगे कि भैया इतना हमारे पास टाइम नहीं है, पंद्रह दिन है, तो ऐसे में तुम भी जाओ। तो ये रीज़न भी हो सकता है कि यहाँ पर उससे गुस्सा करके उनको बाहर निकाल दे। बाकी मुझे नहीं लग रहा ये रीज़न होगा। अभी शायद नॉमिनेशन कैंसिल हो जाए, यहाँ पर Adnan भी बच जाए और उसके बाद कोई भी बाहर ना जाए और सीधा आपको वीकेंड के वार पर Elimination दिखाई दे। क्या बोलेंगे लिख डालिए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं कुछ ही देर में, पूरी अपडेट लेके आते हैं। आप हमें फॉलो और Subscribe कर लें।